Hello guys, welcome to university update. यहाँ मिलेगी आपको ड्यू के हर कोने कोने की अपडेट। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर अपडेट आपको टाइमली मिल सके। गाइस, जैसे कि आप थंबनेल में देख सकते हैं, CUET के आंसर की, रिस्पॉन्स की OMR sheet और एक डब्बा दिखाया जा रहा है, ये स्टील का डब्बा जो दहेज में दिया जाता है। तो गाइस, ये डब्बे से न्यूज़ भी रिलेटेड बहुत ज़्यादा है, इस पर भी बताऊंगा क्या चीज़ है। और एक आपका थर्टीएथ जून को रिज़ल्ट आपका आएगा कि नहीं आएगा, कैंसिल हो चुका है या नहीं हो चुका है, न्यू एक्सपेक्टेड डेट एक बताऊंगा जो कि अभी न्यूज़ में चल रही है, सारी अपडेट्स आपको रखूँगा। और इसमें एक पॉलिटिक्स भी हो रही है वो भी बताऊंगा, व्यूज़ के लिए कुछ हो रहा है, सारी चीज़ें डिस्कस करूंगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आज आप इतने प्रॉब्लम में हो ना, सोचो उन बच्चों का जिनके पास मेरी वीडियो नहीं जा पाती और वो किसी एक्स वाई जेड यूट्यूबर की वीडियो देख लेते हैं और मिसगाइड हो जाते हैं। तो गाइस, उन बच्चों के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना ताकि मेरी आवाज़ हर घर तक पहुंच सके, हर बच्चे को पता चले कि आज भी यूट्यूबर है जो बच्चों की जेन्युइनली और फ्री में हेल्प करता है। तो सबसे पहले वो डब्बा दिखाना चाहूँगा गाइस, सारा बवाल इस डब्बे पे हुआ है। कल कल में ही कल में ये बवाल कट गया कि भैया आ, ये डब्बा ना खुले आसमान के नीचे रख दिया है और आ, मतलब आपकी जो आंसर की है बहुत भयंकर तरह से आ, लीक हो चुकी है, ठीक है। तो एक दीदी आती हैं न्यूज़ चैनल पे, इस डब्बे को दिखाती हैं कि ये खुले आसमान के नीचे रखा हुआ है आपका डब्बा, तो देखो आपके साथ बहुत अनर्थ हो गया है, मतलब आपको पूरा यकीन हो गया, बहुत रेप्यूटेड वो चैनल है। और उसके बाद सारे लग गए एक्स वाई जेड यूट्यूबर कि भैया आपके साथ तो अन, अन्याय हो गया, अब आप लड़ाई करो, संघर्ष करो, ठीक है। तो एक्चुअली इस चीज़ को पॉलिटिक्स के साथ कनेक्ट किया जाने लगा और सारी चीज़ें होने लगी, दो भी जो भी चीज़ थी। कुछ ही देर बाद इस वीडियो के रिलीज़ होते ही कि मतलब आपके साथ अन्याय हो गया, खुले आसमान के नीचे रखे गए हैं डब्बे, कुछ ही देर बाद NTA सामने आता है। NTA सामने आता है और बोलता है कि ये जो डब्बे हैं ना, ये सारे खाली हैं, ये जो दहेज के डब्बे हैं ना, ये सब खाली हैं, इसमें आपकी कोई OMR sheet नहीं है। और खोल के दिखाता है वीडियो, वीडियो दिखाता है, बाकायदा वीडियो दिखाता है और बोलता है साफ साफ, वहाँ के जो वर्कर थे उन्होंने बोला कि NTA को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, NTA पे प्रेशर बनाया जा रहा है हर तरफ से, जबकि NTA ने इतने सॉलिड सॉलिड स्टेप्स लिए हैं जो कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा। सबसे पहले NTA ने अपने डायरेक्टर जनरल को हटा दिया है।
सुबोध कुमार सिंह को हटा के उन्होंने IAS officer, retired IAS officer Pradeep Singh Kharola को अपॉइंट किया है। ये सबसे बहुत बड़ा स्टेप होता है यार, किसी भी एजेंसी के हेड को, डायरेक्टर जनरल को हटा देना is not a small thing. तो भाई ये चीज़ आप अगर सोच रहे हो कि आपके साथ अन्याय हो रहा है और आप किसी बहम में घूम रहे हो कि भाई नहीं सीयूईटी, कुछ तो ट्रस्ट करो NTA पे यार। आप में से मुझे एक बात बता दो, कमेंट सेक्शन में लिख के बताना कौन-कौन बच्चा है, कौन-कौन बच्चा है जो एग्ज़ाम दोबारा देना चाहता है, कौन-कौन, कितने बच्चे हैं जो एग्ज़ाम दोबारा देना चाहते हैं, वो नीचे लिख दो वही आप दोबारा देना चाहते हो एग्ज़ाम। और जो बच्चे नहीं देना चाहते वो भी लिखो कि आप नहीं देना चाहते दोबारा एग्ज़ाम। ज़्यादा बच्चे होंगे जो नहीं देना चाहते होंगे एग्ज़ाम। तो भाई NTA पे ट्रस्ट करो इस टाइम, ठीक है। आपको ज़रूरत है ये जो व्यूज़ के पीछे जो यूट्यूबर्स लगे हुए हैं ना कि मेरा देखो आपके साथ अन्याय, मैं बचा लूँगा, ये कर लूँगा, वो कर लूँगा, कोई कुछ नहीं कर पाएगा भाई। सरकार का डंडा चलेगा ना तो कोई कुछ नहीं कर पाएगा। याद रखना इनके चैनल भी बंद हो जाएंगे एक दिन अगर इस तरह से ये करते रहेंगे तो। सच में बता रहा हूँ, इनके चैनल भी बंद हो सकते हैं अगर सरकार के खिलाफ ये लोग जाते हैं। सरकार अगर कुछ गलत करती है तो आवाज़ उठाना बनता है, लेकिन अभी ना आपका रिजल्ट आया ना उन डब्बों में कुछ था, फालतू की न्यूज़ बना दी उसको कि भाई आपके डब्बे खुले आसमान के नीचे रखे हुए हैं। बताओ, NTA ने खोल के दिखा दिए डब्बे। कमेंट सेक्शन में ना एक, एक वीडियो पिन करके भेज रहा हूँ, वो भी एक न्यूज़ चैनल ने ही दी है वीडियो, वो भी एक न्यूज़ चैनल ने ही दी है वीडियो, उसको जाके देखो उस वीडियो।
DELHI UNIVERSITY का कोई भी जानकारी लेने के लिए ये मेरा टेलीग्राम का सबसे बड़ा ग्रुप है, टेलीग्राम का, ज्वाइन करिए इसे। एंड इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में भी होगी। आपको क्या करना है, टेलीग्राम डाउनलोड करके टेलीग्राम के सर्च बार में लिखना है DELHI UNIVERSITY और मेरा ग्रुप सबसे टॉप पे आ जाएगा। आकर मेरे से वहाँ पे आप डाउट पूछ सकते हो कोई भी।
को देखना कि क्या सच में ऐसा NTA ने करा, क्या सच में NTA ने करा। वही डब्बे, वही लोकेशन, वही डब्बे और वही चीज खोल के दिखाई NTA ने सामने। ऐसा नहीं है बदल दिए, इतने सारे डब्बे हैं, पूरा हुजूम है, उन डब्बों को हटाया जा नहीं जा सकता इतनी जल्दी। वो खाली थे डब्बे, सारे एम्प्टी थे। तो गाइस उन डब्बों में तो कुछ था नहीं। अब गाइस ये तो हो गई पॉलिटिक्स की बात और आपको गुमराह करने की बात, व्यूज बटोरने की बात। अगर आप हो रहे हो तो हो जाओ, वेरी गुड। आपको लोग डराएंगे कि आपके साथ अन्याय हो रहा है, हमारे साथ आके जुड़ जाओ, हमारे साथ ये कर लो, फलाना कर लो, ढिमकाना कर लो, ना आप करो, आपका मन है, वेरी गुड, करिए।
यही तो चाहती है अंधी जनता, तो लोग चाहते हैं अंधी जनता जो ना सुनती है, ना देखती है, ना समझती है, सिंपल। तो गाइस थोड़ा सा दिमाग सेंस लगा के रखो यार, nta पे बिलीव करो यार, थोड़ा बहुत बिलीव करो। माना उससे थोड़ी बहुत गलती हो गई, माफ़ भी कर देना चाहिए, क्या दिक्कत है। इतना इस टाइम इंडिया में किसी के पास पावर नहीं है कि nta को सीधा हटा दे एग्ज़ाम से, ठीक है। तो, तो वो भी सोचो यार, कुछ चीज ऐसे एंड पॉइंट पे नहीं चले जाना चाहिए एकदम। तो गाइस अब कुछ न्यूज़ है, कुछ न्यूज़पेपर्स दिखा रहे हैं कि देखो, सबसे पहली बात तो आपके 30 जून को जो रिजल्ट आने वाले थे, 30 जून को जो रिजल्ट आने वाले थे वो कैंसिल हो चुके हैं फाइनली। 30 जून को जो रिजल्ट आएंगे वो 30 जून को आपके रिजल्ट नहीं आने वाले हैं, किसी हाल में भी नहीं आएंगे। मेन चीज़ बात करता हूँ। अब एक न्यूज़ है कि 30 जून को एक तो नीट वालों का रिजल्ट आने का उम-, वो है जो री नीट हो रहा था ना, तो उनके साथ हो सकता है आपकी आंसर की रिलीज करते हैं उस दिन, वो हो सकता है, एक्सपेक्टेड है, एक्सपेक्टेड है कि 30 जून को आपकी आंसर की रिलीज कर दें। और डीयू का जो फेज़ 2 2 जुलाई को रिलीज होने वाला था, जो डीयू अलग-अलग पोर्टल्स में कह रहा था, जो अलग-अलग न्यूज़पेपर्स में कह रहा था, वो तो भाई नहीं होगा 2 जुलाई को, वो लेट जाएगा, 10 जुलाई तक जा सकता है, 15 जुलाई तक जा सकता है। तो गाइस जो एग्जैक्ट न्यूज़ है ये है, एक्सपेक्टेशन के हिसाब से देखा जाए एग्जैक्टली तो ये चीज़ है फाइनल, ठीक है। अब आपको कौन क्या बता रहा है क्या नहीं बता रहा है I don't know, आप फॉलो करो, वेरी गुड, सुनो सबकी, करो अपनी, ठीक है। बस एक बात याद रखना आप, ठीक है। तो गाइस यही कुछ कहना था मुझे। मुझे पता है मेरी बातों से कई बच्चे, अ, सेटिस्फाइड नहीं होंगे, लेकिन भाई, अ, मैं यहाँ आपको सेटिस्फैक्शन नहीं देने बैठा हूँ। जो रियलिटी है ना मेरे चैनल पे, कड़वी सच्चाई मैं बोलता हूँ, मेरे चैनल पे कड़वी सच्चाई ही बोलता हूँ मैं, और कुछ नहीं बोलता। मैं सच सच बोलता हूँ भाई। कभी मैंने ये नहीं झूठ बोला होगा कि आके कब, कभी मैंने अपने चैनल पे झूठ नहीं बोला होगा। हाँ गलतियाँ हो गई, गलतियाँ एव-, एवरीवन, कोई परफेक्ट नहीं है इस दुनिया में, गलतियाँ हो जाती हैं कभी-कभी किसी से, लेकिन मैंने कभी जानबूझ के कोई झूठ नहीं बोला होगा कि आप बच्चों का फ्यूचर दिक्कत में आए। मैं जानता हूँ आप लोग मेरे से सहमत भी होंगे, कुछ असहमत भी होंगे, तो गुड, वेरी गुड, कोई बात नहीं। लेकिन जो सच है वो ये है जो आपके सामने था, मैंने आपको वीडियो में बताया। तो यही कुछ था गाइस वीडियो में। इसके रिगार्डिंग अगर आपकी कोई क्वेरी हो प्लीज़ कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। मुझे गाली देनी है गाली दे दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं आपके भले के लिए काम कर रहा हूँ, सिंपल। और एक मेरा Telegram group है, उसको भी ज्वाइन कर लो, उस वहाँ भी आके आपको मन करे गाली देने का तो भाई दे देना, ठीक है। चलो उसे कैसे ज्वाइन करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ।
ये गाइस हमारा Telegram group है, इसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। अगर आपको कोई भी क्वेरी आ रही है डीयू के किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग, आप इसको ज्वाइन करिए। एंड अगर लिंक पे क्लिक करने के बाद Telegram group लोड नहीं होता तो क्योंकि इंडिया में टेलीग्राम ब्लॉक है, आप क्लिक करेंगे लिंक पे तो शायद लोड ना हो, तो एक काम करिएगा, टेलीग्राम इंस्टॉल करिए एंड उसके सर्च बार में लिखिए हमारे ग्रुप का नाम DELHI UNIVERSITY Reg and Sol। जो भी हमारी ग्रुप की पिक्चर लगी है आप टॉप पे देखेंगे, क्योंकि हमारा ग्रुप टॉप, टॉप में आ रहा है इस टाइम DELHI UNIVERSITY के, तो आप ज्वाइन करके क्वेरी पूछ सकते हैं अपनी वहाँ पे। अदर कोई क्वेरी होगी तो गाइस कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। एंड अगर यहाँ तक आपको वीडियो ज़रा सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो गाइस एक लाइक तो बनता है। एंड आपसे कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो जाए या आपकी कोई इन्फॉर्मेशन मिस ना हो जाए तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको हर नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.